हलो एवरिवन, डिसी मशिन एंड ट्रांसफोर्मर जेमाँ चैप्टन नंबर बे विशे जर्चा करता हता जेनु नाम हतु डिसी जनरेटर चैप्टन नंबर बेमाँ अपने अलग अलग प्रकान ना जनरेटरों विशे जर्चा करी हती जयमके संड प्रकानु जनरेटर, त्यार पसी सिरित प्रकानु जनरेटर औने कमपाउंड प्रकानु जनरेटर जयमके कमपाउंड प्रकाना जनरेटर ना बैप पिटा विपाग अता जयमके क्युमिलेटिव कमपाउंड औने डिफरेंशल कमपाउंड तो तमाम प्रकाना जे जन्रेटर हता तो तमाम जन्रेटर ना डायाग्राम येना अलगळग प्रकान ना इक्वेशन और ये तमाम जन्रेटर नी बनalgia प्रकान निक चैरक्टरिस्टिक ये लेके जनरेटर में जारेपन आपने वल्टेज उत्पन करता होई है ते उत्पन करवा माटे नी कई-कई जे सरतो होई ये सरतो जनरेटर में फुल्फिल थवी जोई है ते तमाम सरतो विशेनी चर्जा आपने अधना लेक्चर में करीशू परन्तु वल्टेद बिल्डप नों टोपिक समत्ता पेला आपनने बेजिक ख्याल हो जोई ए कि कोईपंब प्रकाणू जनरेटर होए जैमके यँआ जोई शकाई आपने जारे पंद दरेक जनरेटर नो डायाग्राम ड्रो करे हो तो ए समय पंद आपने वाद करी हती कि कोई पंद प्रकानों जनरेटर होए यहमा हम्मेशा यहाँ आपने जो सर्कीट नी वाद करीशू तो कई का आरीते होई छे जमक्याई यहाँ सपोज एक आर्मेचर कनेक करेलू छे त्यार पच्छी आर्मेचर नी साथे समांतर मा एड़ेके पैरेलल मा एक प्रकाननू शंट वाइंडिंग जोड़ान करवा मा आउतु होई छे आरीते आरीते एक संट वाइंडिंग जोड़ेलू होई आरीते एक संट वाइंडिंग जोड़ेलू होई अनि त्यार पच्छी आर्मेचर कनेक करेलू होई आरीते एक प्रकाननू शंट वाइंडिंग होई जे आर्मेचर नी साथे पैरेलल मा होई लेके आर्मेचर नी सामे होई और यह एक प्रकाननू सीरिस वाइंडिंग होई लेके आर्मेचर नी साथे जोड़ेलू होई लेके आर्मेचर नी साथे जोड़ेलू होई लेके आर् आर्मेचर ने सव प्रथाम आपने प्राइम मुवन नी मदत्ती रोटेट करावीशुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु एन अने एस पोल होई एन अने एस पोल नी वच्चे एक प्रकान नू चुम्बक एक शेत्रा उत्पन थाहेलू होई छे एलेके मैगनेटिक फ्लक्स पैदा थाहेलू होई अने आर्मेच ना रोटेशन ने काराने ए मैगनेटिक फ्लक्स कट थातु होई छे अनि magnetic flux कट था वाथी according to that farad is low of electromagnetic induction इलेके फेराडे ना नियम प्रमाणे चुम्बक्या flux कट था वाथी आपणने EMF मर्तु होई EMF इलेके Electromotive Force मर्तो होई EMF ना परिणामे आर्मेचर माथी करंटनू वहन थतु होई जे करंणने आपने कॉम्मुटेटर और ब्रस द्वारा करंटनू लोड मार्पते वहन करावी सकाई छे तो बेजिक जे प्रिंसिपल होतो जनेटर नो ये कईक आप्रमाणे न होतो हवे आजे जनेटर माँ वल्टेज उत्पन थाया के जे वल्टेज ने कारणे करंटनू वहन थायू परन्तु आ वल्टेज ने बेदा करवा माटे नी केटलिक सरतो होई से तो कई-कई सरतो होई ये तमाम सरतो नी आपने हावे चर्चा करीशो तो ये आपनने प्रथम एक सरत आपेली छे के पोल माँ रेसिडियोल मेगनेटिजम होई जोई है जे पन कई आपना पोल होई जैमके बनने प्रकान ना पोल हता जैने आपने नाम आपी होतो अने एस तो पोल मा एक प्रकानों रेसिडियोल मेगनेटिजम हो जोई है हवे रेसिडियोल मेगनेटिजम कोने क्या वाई तो रेसिडियोल मेगनेटिजम ने आपने आगण पनवाद करी हती कोई एक प्रकानों चार्ज होई चार जेट लेके कोई एक प्रकार्णों उन्य वाल्टेज होए । जे वाल्टेज जन्रेटर्णने स्टाट करता पहला जी वाल्टेट थाएल होए जैम के आपनु जे आर्मेचर होए यहां जोई शकाए कि आपना आर्मेचर ने आपने प्राइम मुवन नी मदथी रोटेट कराविशु प्राहिम मूँर्णी बदत्ते रोटेट करावया पछी जारे आपनु आर्मेचर चुम्बक्या फलक्स कट करसे त्यारे आपने वॉल्टेद मरसे परन्तु एउल्टेद मर्णे त्याँ सुधी मा आपना जनेरेटर ने अम्यूख वॉल्टेद मर्णों जोईए ए वल्टेज जो मरसे तोज आपनो जनरेटर रेटर वल्टेज बिल्डप करी सकते लिव कई सकाए कि जा सुधी आपनो आर्मेचर होए ए आर्मेचर चुम्बक की अफ्लक्स कट करी औने वल्टेज पैदा ना करी सके त्यां सुधिना समय गाड़ा मां, आपना आर्मे चन ने कोई एक प्रकाण्नो वल्टेज मड़ो 10 जोईए कि जे वल्टेजने काराने, ए फोते खुब जडब्सी वल्टेज प्यदा करी सके तो ए वल्टेज आपन ने क्या थी मर्से तो ए वल्टेज आपने पोल ना residual magnetism मा थी मर्से वह residual magnetism में डेशु तो पोल माँ अमुक प्रकाणनों जे charge होय से अमुक प्रकाणनों जे voltage होय ए वल्टेज टोर थाएलो जे यह जारेपन आपने प्राइम मुवर नी मदत्ती आर्मेचर ने रोटेट करावानू चालू करशू तो ए समये पोल मा जे रहलो वल्टेज होए ए वल्टेज आपना आर्मेचर ने मरशे ये वल्टेजने काराणे आपनु जे आर्मेचर होई ये आर्मेचर खुब जड़पती भर से जड़पती भरवाने परिणामे ये पोते जड़पती जुम्बक ये फ्लक्स ने कट करी सके जरब्थी चुम्बक यह फ्लस करी सके इटला माटे आपने खुब जुछा समय मापनों जे रेटेड वल्टेज होई ये रेटेल वल्टेज आपने प्यादा करी सकाई छे तो प्रतम सरत आपने शुचे तो पोल मा रेशिडियोल मैगनेटिजम नुँँ होऊ खुबज जरूरी छे जो रेशिडियोल मैगनेटिजम ना होई तो आपना आर्मेचन ने जे सरुआतनों समय गाड़ों होई ये सरुवातना समय गाडामा वल्टेज मड़तो नथी ये सरुवातना समय गाडामा जो वल्टेज ना मड़े तो आपनू जे आर्मेचर से ये आर्मेचर जे स्पीडे रोटेट थाओ जोईए ये स्पीडे पोते रोटेट थाई शकतो नथी जो SPD रोटेट ना थाए तो आपने जे रेटेड वल्टेद मढवा जोईए ए वल्टेद मढ़ी सकता ना थी एले रेटेड वल्टेद मेढवा माटेनी खुब जेक अगत्यानी सरत कई शकाए कि पोल मा रेसिडियोल मैगनेतिजम हो जोईए त्यार पछी बिजी सरत आपने आपेली छे कि आर्मेचर औने संट वाइंडिंग ना जोडान साचा होआ जोईए आपनों आर्मेचर एटलेके याज आपनों आर्मेचर आपेलू छे औने याँ आपनों शंट फिल्ड वाइंडिंग आपेलू छे तो ए बंदेना जोडाण साचा होवा जोईए विल्एके बंदेना अबले जारां जोडाण करिये तो ए शेड़ा आपने साची रिते कनेक करेला होवा जोईए क्याम के अहिक अहिका सुधाइ कि झारे आपनों आरमेचर रोटेट करवानें चालू करशे तो ए समय आपना आर्मेचर ना रोटेट थावा थी जुम्बकिया फ्लक्स कट थाशे और आपने EMF मरशे EMF ने काराणे आर्मेचर माथी करण्टनू वहन थाई याथी आर्मेचर माथी करण्टनू आरिते वहन थाशे अने आर्मेचर माथी जारे करांट नुँ वहन थाए त्यारे ए करांट आपनोई या संट वाइंडिंग माथी पसार थाए अने संट वाइंडिंग माथी करांट पसार थाए हई कोईपन वाइंडिंग माथी करांट पसार थाए येटे ए वाइंडिंग पोते खुब जडब थी चुम्ब की अ फ्लक्स पैदा करवानू चालू करशे अपने ख्याल जे चुम्ब की अ फ्लक्स क्या रे पैदा थाए तो जारे करंट मा फिर फार थाए तो जारे करंट मा फिर फार थावा थी चुम्बक या फ्लक्स के प्यादा थतू होई छे तो यहां जोई सकाए कि आपनू जे संट वाइंडिंग से ए संट वाइंडिंग मा आर्मेचर माथी जे करंट आऊ से ए आर्मेचर माथी आऊ तो करंट संट वाइंडिंग माथी पसार था से संट वाइंडिंग माथी करांट पसार थाए तो संट वाइंडिंग द्वारा खुबत जड़पती चुम्बक यह प्लक्स पैदा थाशे यानि जिटलू वदारे चुम्बक यह प्लक्स पैदा थाए येटलू जवदारे आपनों आर्मेचर एमेप पैदा करी सकसे परन्तु जो आपने यू बनी सके कि अहीं या संट फिल्ड वाइंडिंग नुझे जुडान होए अनि आर्मेचर नुझे जुडान होए ये बनने जुडान जो साची दीते ना करया होए तो सुब बनी सके कि आर्मेचर मा थी जे करंट या आउतो होए ये करंट आपना संट वाइंडिंग मा पसार ना थाई सके जो संट वाइंडिंग मा करंट पसार ना थाई सके तो संट वाइंडिंग पुते चुम्बक ये फ्लक्स पैदा करी सकतू न थी जो चुम्बक ये फ्लक्स पैदा न थाई तो आपनू जे आर्मेचर होई ए आर्मेचर आपने EMF प्यादा करी सकतू न थी तो rated voltage below थाओ माटे ने आ एक बीजी सरत हती कि आपनु आर्मेचर अने आपनु जे शंट फिल्ड वांडिंग होई ए बन्ने ना जोडान कर्याक्टे लेके साचा करेला हो आजोई ये पछेनी सरत आपने आपने लिशे आर्मेचर ना फरवानी दिशा साची होई जोई ये आपनु जे आर्मेचर होई ए आर्मेचर ने फरवानी दिशा साची होई जोई ये हारी देंगे आर्मेचर हाशे नहीं आपड़ू सिरीज वाएंडिंग होई नहीं आपड़ू शंट वाएंडिंग होई नहीं आपड़ू लोड कनेक्ट करें लोशे हवे त्रिजान अंबनी सरच्च आपणी आर्मेचन नी फरवानी दिशा साची होई जोई ये हवे आर्मेचर आपणू जो साची दिशामा फरसे तो ज आर्मेचर द्वारा जे पन कई करंट पेदा थाए ए करंट आपणू ये शंट वाएंडिंग मा जै सक्षे जो आर्मेचर साची दिशामा रोटेट नहीं थाए तो शुप प्रोब्लेम आउसे तो आर्मेचर द्वाराचे करण पैदा थाशे एक करण पन आपनो विरूत दिशामा जाए तो शरू आत्मा जे आपनों रेसिडियोल मैगनेटिजम पैदा था युँँ हतु ए रेसिडिय आर्मेचर द्वारा जे करण पैदा थाए एक करण आपनों फिल्ड वाइंडिंग माती पैदा थाए ये तो वधू प्रमाण मा आपनने आर्मेचर द्वारा एमे मड़ी सक्षे त्यार पचिनों अंतिम शरात आपणने आपेली शे कि फिल्ड सर्कीट नों कुल प्रतिरोध क्रिटिकल प्रतिरोध थी उच्छो हो जोईए आपने अगावाद करी हाथी क्रिटिकल प्रतिरोध नी कि क्रिटिकल प्रतिरोध कोने क्यावाई तो critical प्रतिरोद माटे आपने आगणा लेक्चर माँ जोई होतु क्या रिदे voltage अने field current ये बन्ये नो magnetizing characteristic नो आ रिदे ग्राफ होए ये आ ग्राफ माँ जारे आपने tangent ने ड्रोग करता होई ये ये आ रिदे येना origin माँ थे आपने tangent ड्रोग करें होतो origin लेके बन्ये ना सर्वतना point माँ थे आ रिदे आपने tangent ड्रोग करें होतो ये tangent ड्रोग करें आपछी आपने बै वैल्यू मरती हती आप पॉइंटू पर यहां आपने आपने वल्टेज नी वैल्यू मरती हाथी ग्राप परती आपने करण नी वैल्यू मरती हाथी तो जोई सकाए के वल्टेज अने करण यह बन्य नी वैल्यू होए तो बन्य नी वैल्यू परती आपने सू फाइंड करें हाथू तो critical प्रतिरोद R find करे होतो परन्तु आपना जे field winding होए ए field winding मा आपन रेजिस्टन्स होए जैमकि आपनों generator होए तो ए generator मा जे आपनों field winding होए suppose आपनों रेजिस्टन्स से संट winding नो RSH और सिरीज winding नो अपनों रेजिस्टन्स से RSE तो field winding ना जे रेजिस्टन्स होए आपनों field winding ना टूटल आपना ब्या रेजिस्टन्स से RSH बद्ता RSE तो आप बन्ने नी जे पन वैल्यू मड़े ए वैल्यू critical resistance R करता ओची होवी जोईए critical resistance R करता ए वैल्यू के वी थवी जोईए तो ओची थवी जोईए आपनों आपनी फुल्फिल थवी जोईए कि आपना जे field winding होए जैमकि शंट winding अथवा तो series winding तो ए बन्ने ना जे resistance होई RSH अने RSE तो ए बन्ने नों जारे आपने शर्वाड़ों करीशू अने आपने जे वैल्यू मरशे ए वैल्यू critical resistance करता आपने ओची मड़ी जोईए जो ए वैल्यू आपने critical resistance करता ओची मरशे तो ज आपनों जनरेटर proper direction मा residual magnetism पैदा करी सक्षे औने सारे इते rated voltage build-up करी सक्षे जो RSH अने RSE नी वैल्यू R करता वधू मड़े तो आपनों जनरेटर rated voltage पैदा करी सक्टू नथी तो आर इते generator मा rated voltage build-up थाओ माटे नी कूल 4 सरत हती जैंके प्रथम सरत हती आपनी जनरेटर मा जे पोल आवेला होए ए पोल मा residual magnetism पैदा थाओ जोईए जो residual magnetism पैदा थाए तो आने तोज आपनों जनरेटर rated voltage पैदा करी सक्षे पछे बिजी सरत हती के आपनों आर्मेचर औने आपनों shunt field winding ए बन्नेना जोडान साचा करेला होँआ जोईए पछे नी सरत हती के आर्मेचर आपनों योग्य दिशामा अने साचे दिशामा फरू जोईए अन्तिम सरत हती के आपना जे winding होई जनरेटर ना ए winding नो cool resistance ए आपना critical resistance करता ओचो थाओ जोईए तो आरी दे कोईपन प्रकानू जनरेटर होई तो ए जनरेटर मा आपने voltage बिल्डप करवो होई तो ए voltage बिल्डप करवो माटे जो आपनों चार सरत परिपूर्ण थती होई तो जापनों जनरेटर रेटर वाल्डेट प्यादा करी सकतू होई छे तो जिट्यों निद्रेश्टी आपने वाद करिए तो यह जोई शकाए क्या question ने आपने most IMP question गणी शकाए तो तमाम विद्ध्यार्थी होई जे प्रमाण आपने चार सरतों समझावी ये चारे सरतों ने सिक्वन्स माँ प्रमाणे प्रैक्टिकली ते समझी ने याद राखशो तो खुब सेलाई ते वस्तों ने याद राखी सकाशे तो अचार आखोचो क्यादना लेक्चर माँ धरेक विद्ध्यार्थीने सारीते ख्याल आयोशे थेंक्यू